आप साजिस्ट करने वाले लोगों से कैसे बजे आपके लाइब में किसी बी तरह साजिस्ट करने वाले लोग है तो इससे आपको किस तरह से बचना है क्या करना है वही सब कुछ हम रेडिंग के थो देखेंगे इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन पाइल लखी है जिसमें फर्स्ट पाइल है सिक्स ओफ सॉड्स सेकंड पाइल है कींग ओफ सॉड्स और थर्ड पाइल है टैन ओफ सॉड्स यह तीनों पाइल के उपर आपको मैटेट करते हुए अपने एक पाइल चूस करने है जिनको पाइल चूस करने में परिशानी आ रही है वो पहले ध्यान से यह तीनों पाइल देख लीजे फिर अपने आखें बन करिए और इंटुसन से दिखने की कोसिस किजिए यह तीनों पाइल में से आपको कौन से एक पाइल दिखाई दे रही है वही आपके पाइल रहेगी तो ध्यान से आपको तीनों पाइल देखनी है फिर अपने आखें बन करनी है और आपको तीनों पाइल में से पहले जो एक पाइल दिखाई देती है वही आपके पाइल रहेगी, ओके, ये एक जनरल रेडिंग है, सब भी बाते सबी के साथ रेजोनेट नहीं करें कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टम दे रहे हो, वहाँ जाकर आप अपने पाइल देख सकते हो और आप मेरी चनल के मेंबर भी बन सकते हो, तो जाए चेक आउट केजिए, तो चले स्टार्ट करते हैं गाइस हाई एवरिवन, अब जिसके सने पाइलों छोज़के है, सिक्स आप सौर्ड, इसके बारे में बाद में बताती हूँ, पहले हम रेडिंग के तुरिते था, इसकी साजिस करने वाले लोगों से आप कैसे बचे युणिवर्स डिवाइन पाइलवन टावर, मॉट्रों तरेक हमारे पास से दी शेरियत, युणिवर्स डिवाइन पाइलवन, मुमन होड़नी का हाथ, जर्णी, लूट। अच्छो शत्रावान नोट प्रिए लॉड़जार्वार्टफवार्ग निवन दॉड़ाके लॉड़ हुड़त है अजदो में मृत्रा टुड़ी पासर थिर्षा हुड़ी सम्योल प्रेख टल्स श्वक्रावि झाल निवन गाइस universe divine file one suggest करने वाले लोगों से आप कैसे बशे the hangman the fool seven of pentacles two of cup five of pentacles five of pentacles को clarify किया है justice bottom to deck हमारे पास है eight of pentacles अब आपके कर्मा के कार्ट से पता चलेगा आपकी लाइप कैसे चल रही है अभी अनिमल गार्डियन प्रोटेक्शन गार्डियन वार्यर फायर गार्डियन वाइट वीच बॉटम टे रहे हमारे पास है सेफ सिप्टर ओके गाइज आपकी लाइप में बढ़ चरकर बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव लोग है साइद ये आपको भी पता है ओके और आप भगवान में बहुत ज़्यादा यकीन मानने वाली इंसान हो आपका बिली भगवान के उपर बहुत ज़्यादा है इसके चलते आपकी लाइप अच्छी चलती है अच्छी चलती है मैंने कहा है खराब होती है फिर से अच्छी हो जाती है मतलब इस तरह से up and downs आपकी लाइप में आते रहता है क्योंकि बहुत सारे लोग आपकी लाइफ में साजिस करने वाले हैं इसके चलते आप बार-बार किसी ना किसी मुसीबत में फसी जाते हो और उसे बाहर भी निकलाते हो तो आपके लिए तो बहुत सारे लोग साजिस कर रहे हैं तो आपने तो उनका खजना ही लूट लिया हो, इस तरह से वो कर रहे हैं, आपने तो उनके लिए कुछ भी खराब कभी भी नहीं सोचा, आप तो भगवान के बंदे हो, आपने कभी भी उनके लिए कुछ भी खराब नहीं किया, फिर भी ये सब कुछ क्यों हो रहा है, ये बढ़ चरकर अभी जो आ रहे हैं आपकी लाइप में जिसका आप सामना भी बहुत अच्छी तरीके से कर रहे हो और यह बहुत अच्छी बात है और आप इनको बहुत अच्छी तरीके से सबक भी सिखा रहे हो और भगवान आपको बहुत अच्छी तरीके से बुद्धी भी और active रखते हैं और confident रखते हैं जिसके चलते आप जो भी साजिस होती है उसको आप दूर कर देते हो साजिस का मतलब होता है कि आपके life में जो भी दूख आते हैं परिशानी आती है या बार बार मुसीबत आती है वो टल भी जाती है, निकल भी जाती है, दूर भी हो जाती है, इसके लिए आप फिर से निस्चिंथ हो जाते हों, और फिर से अपन डाउन्स आपकी लाइफ में बार बार होते रहते हैं, टावर मोमेंट है guys, और टावर को क्लैरिफाई किया है चैरिट, तो वही बात है कि बाचित करते हों, वो भी आपका दुस्मन बन जाता है, यानि कि एक नेगेटिव परसन बन जाता है, और आपको आपसे ही वो जलने लगता है, और आपका ही बूरा सोचने लग जाता है, इस तरह से आपकी लाइफ में होता है, और वही इंसान आपके लिए प्रॉब्लम भ खड़ी करता है, आप उसमें से अपना एक जो बहुत ही खुबसरत आपको भगवान ने दिया है, बुद्धी, इस बुद्धी का सही तरीके से इस्तमाल करते हों, उसमें से बाहर निकाल आते हों, और आपके उपर भगवान की एक ब्लेसिंग है, जिसके चलते हैं, आप कि कितनी भी बड़ी मुसीबत क्यों ना आ जाए, फिर भी आप उसमें से बाहर निकल ही आते हों, तो वो आपके लिए अच्छी बात है, और जो ये जो पिछले जर्म के कर्मा के हिसाब से, आपके लाए फबी भी अपने डाउंस में चल रही है, अच्छा वक्त आता है, अच कि ही इंसर्ट करता है, ये बार-बार आपके साथ होता रहता है, इससे आप बहुत कुछ सीख रहे हों, आप में इसे कुछ लोग सीख रहे हैं, आप में इसे कुछ लोगों ने बहुत कुछ सीख लिया है, अपने जीवन से, अब आप में इसे बहुत सारे लोगों की नेग कर्मा की साइकल खतम हो गई है इसके चलते अब आपकी लाइफ में अप एंड डाउंस नहीं आते हैं लेकिन कभी-कभी जो छोटी-छोटी एक रुकावट आती है इसको लेकर आप सोच में पढ़ जाते हो कि किसे ने साजिस की होगी तो नहीं वो हमारे जिंदगी का एक तो आपकी लाइफ में अभी तो आपको जेश्टिस मिल चुका है और अभी हाल फिलाल तो आपकी लाइफ में किसी भी तरह की साजिस नहीं है कुछ लोगों की जो लोग ने एक डाउट अभी भी उनके मन में पहले जो उनकी लाइफ में हो चुका है जिसके चलते वो उनका सोभाव डाउट हो एक संकासिल हो गया है वो बहुत सारी चीजों को लेकर तुरन डाउट करने लगते हैं छोटी-छोटी बाते चोटी-छोटी मुसीबत आई हो या चोटी-छोटी बातों को लेकर तकलीप आई हो तो उनको लेकर डाउट करने लगते हैं तो इस तरह से आप एक छोटे-छोटे आप्स्टिकल आते हैं, वैसे ही है, तो उसको थोड़ा आराम से लिजे, डाउट मत कीजे, संका सिल्थ सभवा पहले जो था उसको बहार निकलना है, इसको दूर करना है, और आराम से अपनी लाइप को जीना है, और आप अच्छे लोगों के उपर भी डा पिशले जनम की करमा ही है, जिसके चलते ही, जो इनसान के साथ बात्चित करते हो, वही लोग आपके लिए साजस करने लगते हैं, वही लोग आपके लाइप में रुकाउट लाओते हैं, प्रॉब्लम लाते हैं, और आप उनको सौट आउट बे कर देते हो, क्योंकि भगव जाली भी हो, टालेंट भी हो, और अपने लोगों को बहुत प्यार करते हो, और आपके अपने लोग ही आपको धोका भी दे जाते हैं, ओके तो यह जो ऑपन डाउंस है, वह आगे चल कर खतम हो जाएगे, लेकिन अभी तो आपको उनके साथ लड़ना पड़ेगा, तो लड पानी देते हो, पानी भी पी लेते हो, तो ऐसा नहीं करना है, वह आपके लिए बहुत बड़ा विश्वास घाद भी हो सकता है, तो वह आपके लिए बड़ी मुसीबत भी पैदा कर सकती है, वह बात समझने की कोसिस किजी, चाहे आपके अपने लोग फ्रेंड हो, इसे भी करके उनके साथ एक एक्तियार पर बातचित करनी है, यानि कि एक उनको समझते हुए बातचित करनी है, कि वह सामने वाला इंसान क्या कहने की कोसिस कर रहा है, उनको समझने की कोसिस किजी, उनके बरताव से जानने की कोसिस किजी, आपको उनके उपर डाउट नहीं बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि आप में ऐसे कुछ ऐसे लोग है जिनको इंसान को पहचान नहीं नहीं आता तो थोड़ा आसपास के लोगों के बारे में कम सोचे और अपने बुद्धी के उपर ज्यादा ध्यान दीजिए और बुद्धी को ड्वैलप करने की कोशि किजिए आप जब खा रहे हो तब आपको किसी के बारे में नहीं सोचना है जिससे आपकी खाने की एनरजी में दूसरे लोगों की एनरजी सामिल ना हो माइन को हम अपने तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं आप जो कुछ भी अपनी जीवन में कर रहे हो एक अच्छा प्रसंग या फिर एक सुब कारिय कर रहे हो तब बुरे लोगों के बारे में नहीं सोचना है तो उनकी नेगेटिव एनरजी के बारे में नहीं सोचना है तब आपकी बुद्धी बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रहेगी तो आप अपनी बुद्धी से सही इंसानों को पहचानना सीख जाओगे साजिस करने वाले लोग आपके नज़्धी की लोग है जिसके चलते आपको बहुत ज़्यादा एवरनेस में रहना पड़ेगा ध्यान देना पड़ेगा पहले तो इंसान को पहचानना सीख लेजे थोर्ड एडवाईज आपके लिए यही है कि आप कभी-कभी कुछ लोगों की बाती ध्यान से नहीं सुनती हो और लैटको कर लेती हो तो ऐसा नहीं चलेगा आप चाहे 21 से 40 के उम्र में आते हो तो आप लोगों के बादे ध्यान से नहीं सुनते होंगे और ऐसे ही अवोइट कर देती होंगे या साइट कर देती हो हुर एक इनसान चाहे हो आपके सामने कोई छोटा इनसान हो या बड़ा इनसान हो उनकी ध्यान से बात सुनने की कोशिस तो कीजिए उसमें सही आपको आपके जवाब मिल जाएंगे यह आपके लिए एडवाइस है जिससे आप आराम से पहचान लोगी कि साजिस करने वाले लोग कौन है अब जो साजिस कर रहे हैं उनसे बचने के लिए तो यह सब को जो मैंने कहा है वो तो आपको करना ही है और आपका भगवान के उपर बिलीव नहीं है तो बिलीव बढ़ाइए और बार बार आप भगवान के उपर भी डाउट करते हो आपके परिस्तेति अच्छी नहीं चलते है तो भगवान अच्छा नहीं है आपकी परिस्तेते अच्छे चलते हैं तो बगवान अच्छा है तो ये आपका बिलीव नहीं हुआ बिलीव 100% होना चाहिए चाहे आपकी लाइक में कितनी भी मुसिबत आ जाए आपका बिलीव इदर उदर नहीं होना चाहिए वही गोड के उपर विश्वास है एट और पैंटिकल का मतले भी होता है कि आप अपनी तरीके से बहुत अच्छी कोसिस करते हो वेरी नाइस तो आपको उनसे बचने के लिए आपके आस पास के वर्क प्लेस के जो भी लोग है उनके उपर पूरा दिन ध्यान नहीं देना है लेकिन जो लोग आपके साथ बाचित करने आते हैं उनकी बाते ध्यान से सुननी है क्योंकि जो आपके साथ connection में रहेगा जो आपके साथ बाचित कर रहा हो वही इंसान अच्छा है या बुरा है वही बापन अए सबी लोगों के उपर डाउट नहीं करना है वो समझने की कोसिस केजिए सेफ सिप्टिर का मतलब यही होता है कि आपको भगवान ने जो एक सक्ती दी है अंधरों नहीं सक्ती है आप टेलेंटेड हो भगवान के उपर आप बिलीव करोगे तो आपके लिए कुछ भी ना मुंकि नहीं है आपकी इंटेसन पाउर भी तेज हो जाएगी तो जो मैंने कहा है कि भगवान के उपर किसी भी तरह डाउट नहीं करना है 100 पसंद भगवान के उपर विश्वास करोगे तो आपकी इंटेसन पाउर तेज हो जाएगी और आपके लाइफ में अच्छे लोग कौन है बुरे लोग कौन है वो आप पहचाना सीख जाओगे फिर आपको उनके साथ डील करना भी आजाएगा सीक्स ओफ सॉट का मतले यही होता है कि उनसे बचने के लिए आपको यह कार्ट तो यही कहता है कि आपके पास अच्छी एक सद्धर लाइफ हो पैसो से वेल से लाइफ हो तब उनसे दूर हो जाए आप उनसे दूर नहीं हो सकते हो तो आपको किसी भी तरह अपनी बुद्धी क्वाइन का सही तरिके से इस्त Nobel करना पड़ेगा जिससे आप उनकी साजिस में ना फोसो बोहती चाला की से काम लोगे तो आप उसे बाहर निकल जाओगे और असानी से निकल जाओगी बहुत ही आसने से सिर्फ थोड़ी बुद्धी का इस्तमाल करना है और अपनी बुद्धी को साप रखना है तेज रखना है यह रिडिंग डूल एकसर सब्सक्राइब इन कॉमेंट लव यू पाई हाई अब जिसके सिने पाइल टू चूज कहें कि इंग ऑप सौट इसके बार टू एकार में जरू लों कि जुज्जमेंट बॉटम टरेक हमारे पास इडियरफंट अके कि इंग पास इंग बॉटम ट लूटं लग्ट बंट लूटम में वेड़ बॉतियो में शबंट ए घ्यार के लिड्स सब्सेट। हिलर आप देजिस दसन बाटम तरेक हमारे पास है दिवर्ड विल्ड विल्ड फोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् फाय पैंटिकल थी पैंटिकल फाय थी होता है काइज एट इस पैंटिकल यानि नाइन पैंटिकल बाटम तरेक हमारे पास है दिवर्ड प्रेस शॉआं बॉट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टलिक तरम है ट्रेडर लास्ट्ट्ट्ट्टर मेजिक गार्डियं ऻाता फेल्ड ओम टरेक हमारे पास है गीड टीचर कुके हैं तो कुछ आपके काड़ आप देख रहे हूं आपके एनरजी तो बहुत चादा पॉजिटिव है लेकिन परिसान हो ओके जजमेंट को क्लारिफाई किया है अब बहुत चादा बुद्धिसाली और बहुत थी जीनियस हो गाइस ओके आपने अपनी लाइफ में बहुत कुछ अल्रेडी देख लिया है जिसके चलते आप बहुत मेहनत भी हो और इस तरह के नेगेटिव लोगों से तो आपको बहुत ज़धा नफरत है बहुत ज़धा मतलों बहुत ज़धा नफरत है आप उनसे दूर भी होना चाहते हो लेकिन ब कि एनरजी बहुत जदा पॉजिटिव है तो आपकी लाइब भी बहुत ही खुबसरत होगी एक अच्छी पोजिशन के मालिक होंगे और आपके पास कम पैसे है फिर भी आपकी पोजिशन अच्छी है बहुत सारे लोगों की जान पहचान है बहुत सारे लोगों के साथ उठना बैठना है आपकी एक कॉम्यूनिटी में वैल्यू है बहुत अच्छी एक आपकी एक वैल सेट लाइफ है गाइस ओके लेकिन आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आती है तो बड़ी ही आती है छोटी नहीं आती है ये सायद आपको भी पता है ओके और बड़ी प्रॉब्लम को सॉट आउट करते-करते आप बहुत ज़ादा आपकी पैसो की खराबी भी होती है या फिर कम हो जाते हैं, ओके, तो पैसो से ही आप सॉट आउट कर लेते हूँ, यह आपको भी पता है, ओके, तो साजिस करने वाले लोगों से आप कैसे बज़े, तो आपकी लाइफ में तो गाईज, Black Magic ही हो रहा है, तो मैं तो क्या ही को हूँ, Black Magic को आपको दूर करना ही पड़े का, अपने तरीके से किसी एक उनुभवी इनसान को डूंड निकालना है, और उससे आपकी लाइफ में जो भी Black Magic है, उनको दूर करने की कोसिस कीजिए क्योंकि आप रियरली में बड़ी मुसीबत के लिए पैसे भी खर्च करते हो और आपकी लाइफ को लेकर मैं यहां यही कौनगी कि आप मेंसे कुछ लोग जो बड़ी प्रॉब्लम आ रहे हैं उसको लेकर आप बड़ी प्रॉब्लम ही आ दी है छोटी प्रॉब्लम तो आती ही नहीं है जिसके चलते आप गबरा जाते हो दुखी हो जाते हो यहां सिब्लम में आपको यहां यही कहूंगी कि black magic को दूर करने की आप कोशिस करनी चाहिए, आपकी एक पैसो को लेकर well-set और अच्छी healthy life है, तो आपको इस तरह के जो लोग है, पहले तो आपकी life में जो ये black magic की negative energy है, उनको दूर करने की कोशिस कीजिए, फिर जो भी आपकी life में लोग है, वो कौन लोग आपके लिए साजिस कर रहे हैं, आपको पता है, तो उनसे connection तो पूरी तरीके से बंद करना पड़ेगा, उनसे बातचित करनी भी बंद करनी पड़ेगी आपको, उनसे पूरी तरीके से दूर हो जाएए, आप अपना एक काप अलग सीटी में चले जाएए, यहां में यही कौनगी, क्योंकि वो आपको बरबात करने के लिए बहुत चादा कोसिस कर रहे हैं, वो यहां साप साप देख रहा है, और आप गाईस, इन लोगों सापको दूर होना ही पड़ेगा, क्योंकि वो बार बार साजिस करते रहेंग आपकी लाइफ खरब करने की कोसिस करते रहेंगे, तो आप किस तरह से आगे बढ़ेंगे, ओके, आप देख रहे हो, आप बहुत जदा अब तंग आ चुके हो, इस तरह के साजिस करने वाले लोगों से, इस तरह के एक नेगिटिव लोगों से आप परिसान हो चुके हो, औ और अभी आप बहुत चीड़े हो गए हो, गुस्से वाले हो गए हो, कि इन लोगों का मैं क्या करो, आपके पास अच्छी लाइफ हो तो आप उनसे दूर हो जाईए, कैसे भी करके, आपको पता है कि वो कौन है तो, और आपको नहीं पता है, तो पहले तो धूर निकाले कि य लोग कौन है, पहले तो साफ-साफ मैं यहां कहरे ही हो, कि ब्लैक मेजिक की एनरजी को अपने घर के वाता ओरं से, अपने आश पास से दूर किजी, फिर इस तरह के लोगों से दूर हो जाए, नेगिटिव लोगों से दूर हो जाए, और आप अप भी चिर चिर हो रहे हो, आपकी एनरजी खराब हो रही है, आप बहुत अलगुस्टा भी हो रहे हो, तो गाइस ये सब कुछ नहीं करना है, सिर्फ जो मैंने कहा है वो करो, और आप अपने लोगों के उपर 100% विस्वास मत करो, वो तो नहीं कर रहे हो, साब साब दिख रहा है, अभी तो आप की इंग कुछ भी पूछना ज़रूरी नहीं समझते हो, आप इतने तंग आ चुके हो इस तरह के नेगेटिव लोकों से, सिब में आई यहीं कहूंगी कि बहुत सारे साजिस करने वाले लोग हो, तो फिर आपको दूर हो जाना चाहिए उनसे, ओके, यह है रिडिंग, डू लाइक से सब्सक्राइब और कॉमेंट, लव यू, भाई, हाई एवरीवन अब जिस किसने पाइल वाँ, सौरी पाइल थे चूश के है, टैन आप सोट टो गाइस, इसके बारे में बाद में बताती हूं, पहले हम रेडिंग के तो देखते हैं कि साजिस करने वाले लोगों से, आप कै के, रिस्टन रेजुएशन, दूर रोमांस, होस्तिलिटीज, इलर अब देजिस, बॉटम टरेक हमारे पास है, वुमन होल्डिंग का हार्ट, ओके, बारे कलिए लांस, इसके का तुरीदीन, दूर Onunसिएजिए, आप को जस्टीक चाहिए, बातव मैं क्लिए घृति ऋर्ण आपासे दी एम्परेश स्काइफादर मेडिसन मदर होके रोकन आरो वेंटर अर्थकादिन साजिस करने वाले लोगों से बचना हो तो पहले तो आपके एनरजी की बात की जाए आप बहुत एफ़र्ट लगा रहे हो अपने तरीके से कोसिस कर रहे हो बहुत अच्छी कोसिस हो रहे है इस वज़े से आपने अपनी लाइब को बदला भी है और साजिस करने वाले लोगों को अपनी लाइब से बेद अकल भी करने की पूरी तरीके से कोसिस की है और किया भी है ओके लेकिन पूरे तरीके से नहीं दूर कर पा रहे हो ये आपके दिमाग में आ रहा है आपके कर्मा की कार बता रहे है कि मैंने कोसिस तो की है और जिस तरह से आप अपने बारे में सोच रहे हो कि जितने भी साजिस करने वाले लोग थे उनको मैंने अपनी तरीके से धून निकाला कि वो कौन है और फिर उनको मेरी अपनी लाइप से बेदखल भी कर दिया लेकिन कुछ छूट रहा है इस तरह की आएनरजी आपके दिलु दिमाग में आ रहे है कुछ तो बाकी है कुछ तो है जो मेरी आखों के सामने नहीं आ रहा है जिसके चलते अभी भी आपको लग रहा है कि कुछ साजिस तो हो रही है मेरे लिए इस तरह के आपके दिलो दिमाग में एक सूच, ठॉट प्रसेस, आप नहीं भी सोचना चाहते हैं, फिर भी आपके इंट्विशन आपको याद दिलाती है और आपके दिलो दिमाग में वो बात आही जाती है, तो वो सच है कैस, कुछ बाकी है साजिस करने वाले लोग जो आपने दूर कर दिये हैं अपने तरीके से, उसमेंसे कोई तो बाकी है जिसके चलते अभी भी आपके लाईप पूरी तरीके से स्टेबल अभी भी नहीं हुई है, वो बात आप भी जान चुके हो अभी भी और किसी भी तरह उसको धूर निकालने के लिए अभी आप अपनी दिमाग का सही तरीके सही इस्तमाल कर रहे हो और बहुत ज़्यादा सोच रहे हो कि वो कौन है जिसके चलते अभी भी मेरी लाइफ में साजिस हो रहे है उस इंसान को धूर निकालने के लिए आप अपना एक बहुत चादा effort लगा रहे हो, बहुत चादा मेहनत कर रहे हो और यहां मैं आपको कहना चाहते हूं गाईस कि किसी भी तरह की एक थोड़ी negative energy है उसको अपने घर परिवार की life से दूर कीजिए, ओके, negative energy के बारे में कह रहे हूं, कोई इंसान के बारे में नहीं कह रहे हूं किसी भी तरह की आपके घर परिवार में आपके अपने लोगों के, मतलब आपके वातावरर में कुछ negative energy है उसको थोड़ा side करने की कोसिस कीजिए, किसी अनुभवी इंसान को ढूंड निकालते हुए और ये जो आपने कोसिस की है, तो आपको पता है कि आपकी पास अनुभवी इंसान है जिनको बताए कि किसी भी तरह की negative energy हमारे घर में हो, हमारे साथ हो, तो उसको दूर कर दीजे इस तरह से आपको बोलना है तो वो दूर कर देंगे, ओके? और कोई इंसान है आपके life में जो अभी भी साजिस कर रहा है उसके लिए आपके लिए कहा जा रहा है कि वो आपके बहुत ही नजदी की इंसान है जिसके साथ आप अपनी सारी ही बाते सैर कर रहे हो, उनको सब कुछ बता रहे हो आप उनके उपर बहुत ज़दा विश्वास करते हो और उनके साथ आगी भी बढ़ते हो तो वही कोई इंसान है जो आपको धोका दे रहा है तो उसको धोर निकाली किसी भी तरह और उसको भी अपनी लाइफ से बेद अखल कर दीजी यही आपके लिए इस एक साधिस से बजने का तरिका है बाकी तो आपने सब कुछ अपनी तरीके से करे लिया है आपके जो एक कर्मा के काड़ है तो वो तो बहुत ही अच्छी तरीके से दिखा रहे हैं कि आप बहुत अच्छी तरीके से चल रहे हो आवनेस में रह रहे हो बहुत चादर ध्यान देते हो अपनी फैमिली के उपर भी आपको बहुत चादर फोकस से ध्यान है और सबी की अच्छी life के बारे में सोचते हुए किसी भी तरह का decision लेते हो और आपने अभी तक ये इस तरह के suggest करने वाले लोगों को अपनी life से बेड़कर कर भी दिया है यहां वो साब साब दीख रहा है लेकिन कुछ है जो बाकी है अभी तो मैंने जो कहा कि कोई इनसान है उसको भी दूर करना है और energy को भी दूर करना है तो वो ख्याल रखे ध्यान रखे ओके बाकी तो कोई problem नहीं है गाईस लेकिन यह जो एक इनसान बाकी है जो बहुत ही नजदीकी है और आपके लिए साजिस कर रहा है आपका ही खा रहा है और आपका ही पीट पीछे आपके वार कर रहा है तो वो आपके लिए ठीक नहीं है उसको जले से जली धूर निकाले वो आपके लिए बहुत चाद़ ज़रूरी है क्योंकि वो आगे चरकर बड़ी प्रॉब्लम क्रेट कर सकता है इतना याद रखे दिया अंपरेस के पोजिशन यहीं दिखाते हैं कि आप अपनी तरह के से अच्छी कोसिस कर रहे हो इस वज़े से हलका फलका महसुस कर रहे हो वो बहुत अच्छी बात है लेकिन अभी भी बैट कर सोचने की मुद्रा में हो तो वो आपके लिए ठीक नहीं कुछ सोच रहे हैं जो मैंने कहा कि आपके इंट्रिशन पाउट बार बार आपको क्लिक बेट डे रही है बार बार आपके दिमाग मिला रही है वो बात कि कुछ बाकी है उसको सुनिए समझे और दूर करने की कोसिस किजिए ओके कुछ है जिसके साथ अभी भी आप जूड़े हुए हो टैन अफ सोट के एनरजी यही दिखाती है कि आपने अपने अनुपर से बहुत कुछ सिखा इस वज़े से आपने साजिस करने वाले लोगों को भी दूर किया और आप इससे बाहर भी निकल आई हो और अब आपक आपको ऐसा लग रहा है कि कुछ बाकी है तो इसको भी दूर कर दीजिए बाकी लाइफ तो अब अच्छी हो गई है पहले से बैटर है जो मैंने कहा साजिस करने वाले लोगों से बचने के लिए आपको उनसे दूर होना ही पड़ता है वो पहला एफ़र्ट आपको लगाना ही पड़ता है और जो बहुत ही नजदीक लोगे इसको लेकर आपको धूर निकालना है इसका मतलब यह होता है कि यहां भी आप सोचने की मुद्रा में हो यहां भी आप सोचने की मुद्रा में हो तो यह कार्ड यह भी कहता है कि बहुत ही नजदीकी इनसान है उसको ढूर निकाले वरना वो आगे चलकर कुछ बड़ी प्रॉब्लम केयर्ट कर सकता है वो आपके लिए एक warning के तोर पर मैं कह रही हूँ वो समझे यह है reading, do like, subscribe and comment, love you, bye